Hey guys, how are you all? Hope are doing well. I am Tanuja Tukwal and welcome back to my channel Women's Natural Health Care. So guys, देखिए, जब female pregnancy conceive करने का ट्राइ कर रही होते हैं, तो हर female को जल से जल ये जानने की curiosity रहती है कि उन्हें pregnancy conceive हुई है ये नहीं हुई है. क्योंकि pregnancy conceive होने में, कुछ महलाओं की body में तो लक्षन दिखते हैं, बड़ कुछ महलाओं की body में early phase में कुछ भी नहीं पता चलता. तो कैसे आप जाने कि आपको pregnancy conceive हुई है ये नहीं हुए? देखिए, प्रेगनेंसी कंसीव होने में जो हॉर्मोन है वो भी धीरे-धीरे बढ़ते हैं, नए हॉर्मोन भी प्रेड्यूस होते हैं, उनका लेवल भी धीरे-धीरे बढ़ता है, तो धीरे-धीरे जैसे जैसे जै प्रेगनेंसी कंसीव हुई है ये नहीं हुई है, तो इस कंडिशन में कैसे आप पता कर सकते हैं, ऐसा कौन सा लक्षर है, जो फिजिकली आपको नहीं दिखाई देता है, बट जब हॉर्मोन फ्लक्षट होते हैं, तो वो आपकी बॉडी में काम करता है, जिससे आप पता कर सकते हैं, तो देखें गाईज, फिर्स फॉल तो प्रेगनेंसी जो महलाओं को कंसीव होती है, वो पीरेट साइकल लेंद के एक किसवे दिन से लेके तीसवे दिन के बीच में अभी भी हो सकती है, अब प्रेगनेंसी कंसीव होने का मतलब है, बच्चा सफलता पूरवक यू बेसल बॉडी टेंपरेचर को मेजर कीजिए, कि बेसल बॉडी टेंपरेचर आपका काम करता है, जैसे जैसे आपके हॉर्मोन फ्लक्चुएट करते है, तो वैसे वैसे आपका जो बॉडी का टेंपरेचर है, वो भी उसी तरीके से काम करता है, बेसल बॉडी टेंपरेचर भी बदलाव आते हैं तो इन बदलाव के थूँ आप अपनी प्रेगनेंसी को जान सकते हैं बट उसके लिए आपको पीरियट के पहले दिन से अपने बेसल बॉडी टेंपरेचर को मेजर करना होता है क्या तरीका है कब करना है कैसे आप सही तरीके से पता कर सकते हैं बेसल महलाओं का Ovelation होने वाला होता है उससे पहले महलाओं के Basal Body Temperature में थोड़ सी गिरावट होती और जैसे है महलाओं का Ovelation होता है और मतलब है कि O prondy से अंडा बाहा निकल के फैलोपें त्यूब में चला गया है तो उसके बाद सडनली महलाओं के Basal Body Temperature में थोड़ी सी बढ़ोत्री होते है थोड़ा सब इंक्रीज होता है like 0.5 to 1 degree Fahrenheit इस तरीके का चेंज आपको दिखेगा क्योंकि देखेगा और जैसे ही महलाओं के ओवरी से अंडा रिलीज होता है तो प्रोजेस्टरन हार्मोन काम करना शुरू कर देता है तो उसके बाद महलाओं क कि बेसल बॉड़ी टेंपरेचर में भी बदलाव आता है बड़ यहां पर आप यह नहीं हो सकते ही कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है क्योंकि ओविलेशन के बाद भी प्रेगनेंसी कंसीव करने पे कम से कम साथ दिन का ताइम लगता है तो अगर आप अपने बेसल बर्ड़ी टेंपरेचर को मेजर कर रहे हैं पीरिएट के पहले दिन से बड़लेशन के बाद तो आप देखेंगे कि विलेशन के बड़ा हुआ है वो थ्रूआट प्रेगनेंसी बड़ा ही रहता है इसके पीछी की दो कारण है सबसे पहले तो हॉर्मोन फ्लक्रेशन की वज जिसके वजह से महलाओं का बेशल बाड़ी टेंपरेचर थोड़ा सा बढ़ जाता है थुरू आउट प्रेग्रेंसी ये दो बहुत बड़े कारण है अगर आप सही तरीके से बेशल बाड़ी टेंपरेचर को मेजर करें हैं तो आप ये जान सकते हैं कि कब आपका उविलेशन हो रहा है या कब आपका implantation सफल हुआ है कब आपको pregnancy conceive हुई है या नहीं हुई है तो basal body temperature को measure करने का best time है morning में जब आप bed पे ही होते हैं तो bed के pillow के नीची आप रख सकते हैं या side पे आपको thermometer रखना है digital वाला वो thermometer आपको बैट से नहीं करना है लेटे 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 अपने temperature को measure करना है और diary में period के पहले दिन से load करना शुरू कर देना है जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से आपका body का temperature fluctuate कर रहा है और basal body temperature को morning में ही इसलिए measure किया जाता है क्योंकि आपकी body जब rest पे होती है तो आपको exact or accurate desert मिल पाती है जिससे आपको accuracy से पता चल पाता है कि आप pregnant है या नहीं तो इसी तरीके से आप अपने basal body temperature को measure करके बिना किसी physical pregnancy के लक्षनों के थ्रू भी पता कर सकते हैं कि आपको pregnancy conceived हुई है या नहीं हुई है यही आज का वीडियो होग करती हुए आप लोगो को अच्छा लगा होगा धाए थैस्ट फर वचिए दिस वीडियो में नेक्स वीडियो तिल दिन